पता लगा, कहीं से पता लगा कि आप Amazon से भी हेल्प ले सकते हैं। यहाँ पर राइट टॉप कॉर्नर पे आपको हेल्प का ऑप्शन मौजूद है, आप Amazon से भी पूछ सकते हैं, Ask Amazon। मैंने सिंपल क्या किया, मैं हेल्प में गया, केस ओपन किया, वहां पे Amazon को बताया कि भाई मैं ये लिस्टिंग क्रिएट करना चाह रहा हूँ, ये हो नहीं रही, ये मुझे एरर 5665 दे रही है। Amazon ने सिंपल मुझे रिप्लाई किया कि आप मुझे ये प्रोडक्ट की इमेजेस वगैरह आइटम लेबल और बॉक्स लेबल्स के साथ ये दे दें, इमेजेस प्रोवाइड कर दें और ब्रांड बता दें, UPC बता दें कि कौन सा UPC आपने क्रिएट करना है। मैंने सिंपल उनको वो चीज़ें दी हैं जो मैंने आज आप लोगों को बताई है। उन्होंने विद इन टू आवर्स मुझे रिप्लाई कर दी कि ठीक है जी, अब आप जाके उन्होंने, क्योंकि अकाउंट की सेस तो उनके पास भी होती है, चाहे प्रोफेशनल अकाउंट हो चाहे इंडिविजुअल अकाउंट हो, उनके पास सेलर सपोर्ट के पास आपके अकाउंट की सेस मौजूद है, ठीक है जी। तो उन्होंने क्या किया, विद इन टू आवर्स, पता नहीं वो मेरे अकाउंट में आए हैं, ठीक है, और विद इन टू आवर्स उन्होंने मुझे रिप्लाई कर दिया कि ये ले जी, अब आप अपने अकाउंट के ऊपर जितनी मर्जी लिस्टिंग क्रिएट करें, कोई इशू नहीं आएगा इस ब्रांड के अंदर। उन्होंने तो मुझे जनरल का वर्ड लगाने का भी नहीं किया। कहाँ पे? सऊदीया में। मतलब आप हिसाब लगा लें कि सऊदीया का सर्वर तो चौबीस घंटे डाउन रहता है, यहाँ का तो फिर सैटरडे संडे को थोड़ा वीक हो जाता है, सऊदीया का सर्वर तो बहुत डाउन है। तो उधर भी मतलब मेरा जो इशू है वो इसी तरह रिजॉल्व हुआ। और उसके बाद मुझे ग्रुप्स में पोस्ट लगाने की, लोगों से पूछने की कि मुझे इसका सोल्यूशन बता दो, ये कर दो, वो कर दो, ज़रूरत ही नहीं पड़ी। सिंपल मुझे कोई इशू आता था, फिर मेरी एडवर्टाइजमेंट नहीं क्रिएट हो रही थी, एडवर्टाइजमेंट चल नहीं रही थी, उसके ऊपर क्लिक्स नहीं आ रहे थे। मैंने सिंपल क्या किया, मैंने सिंपल Amazon के साथ केस ओपन कर दिया। और मुझे ये ना टेक्निकलिटीज होती हैं बेसिकली। एक नया अकाउंट था मेरा, मैं चले अब बात खुली गई है, मैं आपको बताता हूँ ताकि आप लोगों को टेक्निकलिटीज का पता हो। बड़ी खुशकिस्मत ये बात है अगर आप लोगों को ये चीज़ पता लग जाए। बहुत सारे व्यूअर्स को पता ही नहीं होता, वो मैं कहता हूँ कि वो खज्जल हो जाते हैं। मैं खुद हो गया था, मतलब इस कदर मुश्किल आ गई थी कि इस मुश्किल के पीछे मुझे अपना एक क्लाइंट गंवाना पड़ गया, अच्छा खासा क्लाइंट। तो मैं आप लोगों को बताता हूँ, होपफुली इंशाल्लाह आप लोगों को आगे चल के हेल्प आउट करेगा बहुत ज़्यादा, कि जब कोई नया अकाउंट होता है ना, जब कोई नया अकाउंट होता है, उसको उसको स्टैंड बाय पे लगाने के लिए, उसको बैकअप पुश देने के लिए, उसको वेलोसिटी देने के लिए, ताकि वो कम से कम ऑर्डर लेके आए, ताकि उसकी लिस्टिंग लोगों को शो हो, आप लो, आप लोगों के ऊपर कुछ लवाजमात होते हैं जो आप लोगों ने करने होते हैं, ठीक है। और अगर आप चाहते हो कि आपका अकाउंट स्टार्ट से ही चलना स्टार्ट कर दे, तो कभी भी अपने अकाउंट की पहली लिस्टिंग FBM के अंडर ना करना। लिख ले मेरी बात ये, कभी भी अपने अकाउंट की सबसे पहली लिस्टिंग FBM के अंडर ना करना। ये मेरा तकरीबन कोई दो साल का तजुर्बा है, ये कभी भी ना करना FBM की लिस्टिंग, क्योंकि FBM की लिस्टिंग को ना Amazon सपोर्ट करता है, उसके 60% बायर पहले ही गुम हो जाते हैं, और हम लोग क्या कहते हैं पागल हो जाते हैं कि ये लिस्टिंग चल क्यों नहीं रही, इस लिस्टिंग के ऊपर सेल क्यों नहीं आ रही, इस लिस्टिंग को शो क्यों नहीं कराया जा रहा।
मतलब बहुत ज़्यादा टेंशन हो जाती है। तो कभी भी अपने नए अकाउंट को सबसे पहले एफबीएम की लिस्टिंग क्रिएट करके तबाह ना करना। हमेशा कहाँ से स्टार्ट करना? हमेशा एफबीए से स्टार्ट करना, हमेशा फुलफिलमेंट बाय Amazon से स्टार्ट करना। वजह क्या है इसकी? इसकी वजह है लिस्टिंग का बाय बॉक्स। अब आप लोग हैरान हो रहे होंगे, सर अब भी आप कह रहे थे थोड़े दिनों पहले कि बाय बॉक्स तो आता ही होलसेल में है, तो आप यहाँ पे भी बाय बॉक्स मिक्स कर रहे हैं। होता है, होता है मेरे भाइयों, होता है। इंडिविजुअल नीश के अंदर अगर आप एक लिस्टिंग के अंदर बैठे हो और उसी लिस्टिंग के ऊपर एक और कॉम्पिटिटर बैठा हो तो तब भी आपको वहां पे ज्यादा बाय बॉक्स का इशू होगा। लेकिन अगर आपका अकाउंट नया है, ब्रांड रजिस्टर्ड नहीं है, ठीक है, तब आपको होल नीश के अंदर, पूरी नीश के अंदर बाय बॉक्स का इशू होगा। आपको बाय बॉक्स इशू ही नहीं किया जाएगा, आपको बाय बॉक्स दिया ही नहीं जाएगा। किस तरह नहीं दिया जाएगा? वो ये होगा कि आपकी जो लिस्टिंग होगी वो एफबीएम के अंडर होगी। यहाँ पे बाय नाउ के अंदर, बाय नाउ का जो ऑप्शन होता है, अच्छा ये तो अनअवेलेबल है, किसी और लिस्टिंग को खोल लेते हैं। ये देखें जी, इसके ऊपर आ जाते हैं। जब आप एक नई लिस्टिंग क्रिएट करते हैं, एफबीएम के अंडर करते हैं, और उस वो बेसिकली कोई मतलब ऑलरेडी उसकी कंपेन्स नहीं चली होती, कुछ भी नहीं हुआ हुआ, नए अकाउंट में है, ब्रांड रजिस्टर्ड नहीं है, कुछ भी नहीं है, तो Amazon उस लिस्टिंग को बाय बॉक्स ही नहीं देता है। बाय बॉक्स ना मिलने की वजह क्या होती है? बाय बॉक्स ना मिलने की ये उसका इशू ये आ जाता है कि आपकी लिस्टिंग में यहाँ पे बाय नाउ नजर ही नहीं आता। जब आपको बाय बॉक्स ही ना मिलता, जब आपको नई लिस्टिंग के ऊपर बाय बॉक्स ही नहीं मिलता, तो आपको यहाँ पे बाय नाउ का ऑप्शन नजर ही नहीं आता है आपकी लिस्टिंग के ऊपर। ये चेक कर लेना, चेक कर लेना, किसी की भी लिस्टिंग के ऊपर जाएं, या अगर आप किसी नए सेलर के साथ अटैच हो और उसका ब्रांड रजिस्टर्ड ना हो, ठीक है, उसकी लिस्टिंग क्रिएट करें, आपको यहाँ पे बाय नाउ नजर ही नहीं आएगा। जब आपको यहाँ पे बाय नाउ नजर नहीं ना आएगा, तो आप सातों के सातों या जितने भी पेज आपको उस कीवर्ड के ऊपर नजर आते हैं, लेट्स सपोज मुझे लॉन्ड्री बैग के कीवर्ड के ऊपर सेवन पेज नजर आते हैं, तो आप सातों के सातों पेज चेक कर लेना, आपको आपकी लिस्टिंग कहीं भी शो नहीं होगी। क्यों नहीं होगी? क्योंकि उसको बाय बॉक्स इशू नहीं होगा और उसके यहाँ पे बाय नाउ ही नहीं होगा। ठीक है, सबसे बड़ा इशू ये आता है जो तबाही का, तबाही कर देता है हमारी। ठीक है, तो कभी भी ये गलती ना करना कि अपने अकाउंट को स्टार्ट में एफबीएम में करना। ठीक है, हमेशा स्टार्ट कहाँ से लेना है? हमेशा स्टार्ट लेना है एफबीए से, फुलफिलमेंट बाय Amazon से। जब आप फुलफिलमेंट बाय Amazon के साथ करते हैं ना, जब आप फुलफिलमेंट बाय Amazon के साथ स्टार्ट करते हैं, तो Amazon खुद ब खुद, Amazon खुद ब खुद आपकी लिस्टिंग को बाय बॉक्स दे देता है। खुद ब खुद, आपको विन करने की जरूरत ही नहीं पड़ती।
खुद ब खुद देता है। और ये खुद Amazon के अल्फाज हैं। आज से तकरीबन डेढ़ साल पहले Amazon ने बिल्कुल ए टू जी इच्ची बिच्ची यही अल्फाज अपनी ईमेल के अंदर मुझे लिख के दिए थे कि जब आप एफ बी ए से स्टार्ट करते हैं तो आपकी लिस्टिंग को ऑटोमेटिकली बाय बॉक्स दे दिया जाता है। किसकी तरफ से? Amazon की तरफ से। लेकिन जब आप स्टार्ट ही एक नॉन रजिस्टर्ड ब्रांड के ऊपर एफ बी एम से कर रहे हैं तो आपको बाय बॉक्स खुद जीतना पड़ेगा, जो कि मैं आपको बता रहा हूँ कि एक लिहाज से हमारी चाहे दस साल का हमारा एक्सपीरियंस हो, एक लिहाज से वो बहुत मुश्किल चीज़ है। क्यों? क्योंकि उसमें उनकी कंडीशन होती है कि बहुत मिनिमम प्राइस, बहुत हाई क्वालिटी, बहुत फास्ट सर्विस, ये सब कुछ। और ये सब कुछ करने के बाद भी आपको लोगों को अपने एसिन देना पड़ता है, अपनी लिस्टिंग का एसिन देना पड़ता है, और वो पेड लोग होते हैं, आपकी लिस्टिंग पे आते हैं, अच्छी खासी वेलोसिटी से आपकी लिस्टिंग को परचेज करते हैं, फिर कहीं जाके, फिर कहीं जाके आपकी लिस्टिंग पेजेस में नजर आना स्टार्ट होती है। सात पेजेस हैं, फिर कहीं ना कहीं आपको छवें या पांचवें पेज में नजर आना स्टार्ट होती है। तो ये बहुत बड़ा इशू है। तो मैं तो वैसे अगर मैं, मैं खुद भी अगर मैं किसी के साथ अटैच होता हूँ तो सबसे पहले मैं ये देखता हूँ कि क्या उस बंदे ने सिर्फ एफ बी एम किया हुआ है। अगर सिर्फ एफ बी एम किया हुआ है तो उसकी जो अकाउंट है वो इनिशियल स्टार्ट से पार हो गया या नहीं हुआ, क्योंकि मुझे भी बहुत मुश्किल लगता है। मैंने आज तक कोई ऐसा अकाउंट हैंडल नहीं किया जो इनिशियली मेरे पास आए, जीरो के साथ आए और वो कहे कि नहीं भाई मैं ब्रांड भी रजिस्टर नहीं करवा सकता, मैं ब्रांड भी रजिस्टर नहीं करवा सकता, लेकिन बस आप एफ बी एम करना है, मैंने बस एफ बी एम करना है, मेरी तरफ से खुदा हाफिज हो जाती है उसे, उसी टाइम कि ना तो आप ब्रांड रजिस्टर कर रहे हो और आप हमें कहते हो कि नहीं भाई हम बारह बाईस बाईस घंटे लगाएं इसके पीछे कि कम से कम आपकी लिस्टिंग शो हो जाए एफ बी एम के अंदर। नहीं भाई हमारे अंदर इतनी हिम्मत नहीं है। मैं तो आप लोगों को भी सजेशन दूंगा एफ बी ए के साथ जाएं ताकि आप लोगों की भी लाइफ सुकून में हो, ताकि आप लोगों की भी लाइफ सुकून में रहे। एफ बी एम में कब जाएं, कब एफ बी एम के अंदर जाएं, तब जाएं अगर तो अकाउंट को इनिशियल स्टार्टअप मिला हो, अकाउंट के ऊपर कोई ना कोई सेल आई हो, तब एफ बी एम के अंदर चले जाएं, कोई इशू नहीं है तब, ठीक है। और सेकंड कंडीशन में कब एफ बी एम के साथ जाएं कि कम अज कम, चलो अकाउंट को अगर इनिशियल स्टार्ट ना भी मिला हो, लेकिन कम अज कम, कम अज कम जो ब्रांड हो सेलर का वो रजिस्टर्ड हो, जो सेलर का ब्रांड हो वो रजिस्टर्ड हो, नहीं तो आ, बहुत बहुत ज़्यादा इशू हो जाता है। फिर ना Amazon इसके ऊपर हेल्प करता है और ना कुछ करने से होता है। मैं अगर आपको बताऊं ना कि मैंने क्या किया था सर, सेकंड वाली लिस्टिंग पर तो ये इशू नहीं आता, हाँ नहीं सेकंड वाली पे नहीं आता, अगर आपको इनिशियली स्टार्टअप मिला हुआ है ना तब आप बेधड़क हो जाएं, तब आप आपको मिल जाता है, तब कोई इशू नहीं होता।
नहीं हुआ तब भी हम एफबीए में जाएंगे ना। जी बिल्कुल, अगर ब्रांड रजिस्टर्ड नहीं है तब तो मोस्टली रिकमेंडेड यही है कि जाएं ही एफबीए के अंदर, ठीक है। ब्रांड भी रजिस्टर्ड नहीं है, एफबीए के अंदर भी नहीं जा रहे, मतलब कम अज कम कम अज कम आप seventy to eighty percent audience गवा बैठे हैं। ना ब्रांड रजिस्टर्ड ना एफबीए, एफबीएम करने की वजह से सिक्सटी परसेंट ऑडियंस गई, ब्रांड रजिस्टर्ड ना होने की वजह से टेन परसेंट और गई, तो कम अज कम सेवेंटी परसेंट ऑडियंस वैसे ही चलेगी। तो तीस परसेंट ऑडियंस वैसे ही नहीं प्रोडक्ट परचेज करती। हमारी अगर वेलोसिटी ही out of hundred fifty percent हो या फोर्टी परसेंट हो तो हमें कहाँ से हमें इनिशियल स्टार्टअप मिलेगा, ठीक है। तो इस चीज़ को ध्यान में रखना। अच्छा, अब मैं आपको बताता हूँ कि मेरे साथ क्या हुआ था। मैंने, मुझे नहीं अंदाजा था तब ये चीज़ें होती हैं, ठीक है। मैंने एफ बी एम किया, लिस्टिंग क्रिएट की, ठीक है। लिस्टिंग अच्छी खासी क्रिएट थी, हालांकि कोई ज़्यादा मैंने ऑप्टिमाइज नहीं की थी, लेकिन कीवर्ड ऑप्टिमाइज थी, वो कीवर्ड ऑप्टिमाइज थी ऑस्ट्रेलिया के अंदर। तो मैंने क्या किया, मैंने उस लिस्टिंग को की कंपेन चला दी, क्योंकि इनिशियल स्टार्टअप के लिए आपको कंपेन वगैरह चलानी पड़ती है। मैंने उसके ऊपर गिव अवेज भी किए, लेकिन मेरे सात पेजेस थे उस कीवर्ड के ऊपर, जिस कीवर्ड के ऊपर मैंने रैंक होना था, सात पेजेस थे। सातों में से सातों पेजेस के ऊपर कहीं भी वो लिस्टिंग नजर ही नहीं आती थी। मैंने ब्रांड के नेम से सर्च किया तब भी नजर ना आए, मैंने कीवर्ड के थ्रू सर्च किया तब भी नजर ना आए। मैंने इवन के मैं एस इन प्लेस करता था ना, तो एस इन प्लेस जब मैं करता था तब नजर तो आ जाती थी, लेकिन उसके यहाँ अपना बाय नाउ का ऑप्शन नहीं नजर आता था, बाय नाउ का ऑप्शन नजर ही नहीं आता था। मैंने मैं बड़ा ही उसके ऊपर एक डेढ़ महीना लगाया, फिर एट द एंड जाके मैंने Amazon का केस ओपन किया और Amazon ने सिर्फ एक ईमेल मुझे भेजी है, जो मैंने अभी आप लोगों को डिस्क्राइब कर दी है। उसने कहा कि भाईजान आप पता नहीं कौन सी दुनिया में रह रहे हो, आपकी पहली लिस्टिंग है, ब्रांड भी रजिस्टर्ड नहीं है आपका, और आप एफबीएम करके बैठ गए हुए हो, ठीक है। अगर तुम करना चाहते हो, जिद पे अड़े, अड़े, अड़े रहना चाहते हो तो कर लो स्टार्ट, ठीक है। मिनिमम से भी मिनिमम प्राइस रखो और क्वालिटी बेहतरीन करो, लिस्टिंग में शो कराओ अपनी क्वालिटी, इमेजेस में शो कराओ क्वालिटी, ठीक है। और उसके साथ अब आपने जो एफबीएम का टाइम रखा है वो मिनिमम कर दो, मिनिमम मतलब दो से तीन दिन का कर दो। हालांकि कम से कम छः से सात दिन चाहिए होते हैं ऑर्डर को फुलफिल करने के लिए अंडर एफबीएम। मैं ऑर्डिनरी टाइम की बात कर रहा हूँ। एफबीएम में मोस्टली अगर कोई इंडिविजुअल सेलर है ना, उसको ऑर्डर फुलफिल करने में छः से सात दिन लग जाते हैं। उनका कहना था कि भाई दो से तीन दिन में करो, तो ये इम्पॉसिबल सी चीज़ें थी। उन्होंने फिर नीचे सोल्यूशन बताया हुआ था, इसका सोल्यूशन क्या है। सोल्यूशन में बताया हुआ था कि भाई सिंपल ये करो कि अपनी लिस्टिंग को एफबीए में कन्वर्ट कर दो। हालांकि एफबीए में कन्वर्ट करता तो उसको उनका भी फायदा था, उनको ऑब्वियसली उनको एफबीए की फीसेस वगैरह मिलती हैं। तो अब वो उसका अकाउंट, ये Amazon उनका है, मैं कुछ कर सकता था। Amazon वाले चाहें कि मेरी लिस्टिंग ऊपर ना आए तो ऑब्वियसली वो एल्गोरिथम में कोई ना कोई छेड़छाड़ कर सकते हैं। उन्होंने एल्गोरिथम सेलेक्ट ही ऐसा किया हुआ है कि एफबीएम वालों को दबाया जाए, ठीक है। तो नहीं हो सकता था। फिर एफ बी मैंने क्या किया, मैंने कहा कि नहीं अभी मैं कन्वर्ट नहीं करता, सेलर अलाउ नहीं कर रहा था, कंपेन चला दो जी, कंपेन चला दो, मैक्सिमम बजट रख दो जी। मैंने एक कंपेन का ट्वेंटी फाइव डॉलर बजट रखा था, ट्वेंटी फाइव डॉलर एक कंपेन का डेली बेसिस पे। और जो इंडिविजुअल बिडिंग रखी थी ना, मैंने आपको दिखाया था कि इंडिविजुअल बिडिंग होती है तकरीबन ज़ीरो पॉइंट फाइव ज़ीरो डॉलर होती है, ज़ीरो पॉइंट थ्री फोर डॉलर होती है, zero point zero, zero point zero, zero point one zero, minimum zero point one zero पे जाती है बिडिंग, ज़ीरो पॉइंट वन ज़ीरो से नीचे नहीं जाती। तो मैंने क्या किया, अब लोग मैक्सिमम, मैक्सिमम लोग कहाँ से कहाँ तक जाते हैं, मैक्सिमम लोग ज़ीरो पॉइंट फाइव से लेकर ज़ीरो पॉइंट नाइन तक चले जाते हैं या वन डॉलर तक चले जाते हैं कि एक क्लिक के ऊपर एक डॉलर कटेगा, मैक्सिमम इधर तक जाते हैं। मैंने इनिशियली मैंने टू डॉलर्स रख दी, मैंने कहा कम से कम इसको स्टार्ट तो मिले। मैंने टू डॉलर्स बिडिंग रखी, इतनी मैक्सिमम बिडिंग टू डॉलर्स मैं कभी भी रेकमेंड नहीं करता कि इतनी हाई बिडिंग, मैं तो वन पॉइंट फाइव भी नहीं करता। बिडिंग मैक्सिमम हो 0.5 से लेकर 0.8 तक जाए, 0.9 तक जाए मैक्सिमम, इतनी हाई भी रखेंगे तो आपका बड़ा खर्चा हो जाएगा, आपका क्लाइंट परेशान हो जाएगा। मैंने क्या किया, मैंने स्टार्ट में टू डॉलर्स रख दी, ठीक है। तो टू डॉलर्स रखने के बावजूद मेरी कंपेन चल ही नहीं रही, कोई शो ही नहीं हो रही, ना उसके ऊपर क्लिक्स आ रहे ना कुछ आ रहे। मैंने टू, टू से उठ के मैं थ्री पे गया, थ्री से उठ के फोर पे गया, फोर से उठ के फाइव पे चला गया, कुछ भी नहीं हो रहा। एट द एंड पता लगा कि भाई आपकी लिस्टिंग के ऊपर तो बाय नाउ का ऑप्शन ही नहीं है, आपके पास तो बाय बॉक्स ही नहीं है, तो कंपेन आपकी कहाँ से शो होगी। तो सिंपल सोल्यूशन क्या है, सिंपल सोल्यूशन एफ बी ए से स्टार्ट करो, एफ बी ए से स्टार्ट करो, दे दो Amazon को उसकी एफ बी ए फीसिस दे दो, उसके तकरीबन दो से तीन डॉलर के पीछे अपने हजारों डॉलर की इन्वेस्टमेंट ना डबाएं। सिंपल क्लाइंट कहता है कि नहीं नहीं एफ बी एम करेंगे, हम ये करेंगे वो करेंगे, तो सिंपल बता दें सर, पहली बात बता रहा हूँ कि एक तो आपका अकाउंट नया है, ठीक है, और आप जाना चाह रहे हैं एफ बी एम के अंदर, जो जो मैंने आप लोगों को चीज़ें बताई हैं सारी उसको बता दें, ठीक है। कहते हैं वो मानेगा ठीक है, नहीं मानता तो आप उसे बता दें कि मेरा काम था आपको बताना, अब जो चीज़ होगी उसमें आपने मुझे नहीं कहना कि आप गलत कर रहे हैं, ठीक है। इवन कि आप उसको Amazon के साथ केस ओपन करके भी दिखा दें, उसका सोल्यूशन दिखा दें Amazon को, उस अपने क्लाइंट को, देखिए Amazon खुद कह रहा है कि भैया एफ बी ए में आ जाओ। अब आप Amazon के दो से तीन डॉलर के पीछे अपनी हज़ारों डॉलर की इन्वेस्टमेंट रोक के बैठे हुए हैं, हज़ारों डॉलर की कमाई रोक के बैठे हुए हैं। तो मैं तो बेसिकली मैं कहता नहीं वैसे, लेकिन मुझे हर वो सेलर बहुत पागल लगता है और बहुत बेवकूफ़ लगता है जो एफ बी एम कर रहा है, बहुत बड़ा, जो पी एल के लिए एफ बी एम कर रहा है, प्राइवेट लॉन्च के लिए एफ बी एम कर रहा है। हाँ, होलसेल एफ बी एम करें, होलसेल तो मैं कहता हूँ कि होलसेल करना ही एफ बी एम चाहिए, खासकर यू ए ई और सऊदीया में। अगर आप लोग यू ए ई, सऊदीया और ऑस्ट्रेलिया में हैं और होलसेल करने जा रहे हैं तो करें एफ बी एम, मैं, मैं कहता हूँ कि करें एफ बी एम, और उससे अच्छा ऑप्शन कोई नहीं। लेकिन अगर आप पी एल कर रहे हैं और पी एल में आप एफ बी एम के अंदर चले जाते हैं तो आपसे बड़ा बेवकूफ़ कोई नहीं।
ठीक है जी? तो सिंपल सी ये बात है। तो ये अलॉगरिथम से हम लोग बिल्कुल भी ना जीतना बहुत मुश्किल चीज़ है। हाँ अगर आप लोग सालों की मेहनत लगाएं एक लिस्टिंग के ऊपर तो शायद शायद हम लोग उससे जीत जाएं, लेकिन बहुत मुश्किल चीज़ है। तो इस चीज़ को जहन में रखना है कि अपना स्टार्ट अपने आप को सेफ रख के कैसे हमने आगे बढ़ना है, अपने आप को सेफ रख के कैसे आगे बढ़ना है, हमारा स्टार्ट कहाँ से होगा, किन कंडीशंस के अंदर हम एज अ स्टार्ट लेंगे, किन कंडीशंस के ऊपर हम कहेंगे कि नहीं इन इस कंडीशन में हमारे अभी इतना एक्सपीरियंस नहीं है, हमने इधर नहीं जाना। क्योंकि हमारा मकसद यहाँ पे सिर्फ ये नहीं है कि हमने ये चीज़ रट ली, ये चीज़ देख ली कि कैसे होती है, नहीं, हमारा मकसद ये है कि हमें पता हो कि हम किस कंडीशन में फिट होंगे। ठीक है, हमारा मेन मकसद ये है कि अगर हम परफॉर्म करें तो हमारी परफॉर्मेंस से हमारा क्लाइंट खुश हो, और जब क्लाइंट खुश होगा तो ऑब्वियसली क्लाइंट तो कहते हैं कि भाई आप हमें पैसे कमा के दो, हम उसमें से आधे पैसे आपको दे देंगे। तो क्लाइंट अगर हज़ार कमाएगा तो पाँच सौ आपको भी देगा फिर। ठीक है, तो इस चीज़ को ज़हन में रखें और अपनी अपनी एक फील्ड डिसाइड कर लें, अपनी क्वालिटी डिसाइड कर लें, अपनी स्पेसिफिकेशन डिसाइड कर लें। मैं कभी भी नहीं कहूँगा कि कोई हंड्रेड परसेंट किसी वी ए में आप लोग स्पेशलिस्ट हो जाएंगे, हंड्रेड परसेंट कभी कोई भी नहीं होता है। आप लोगों में से कुछ लोगों की मेन फील्ड लिस्टिंग क्रिएशन होगी, आप लोगों में से कुछ लोगों की मेन फील्ड प्रोडक्ट हंटिंग होगी, कुछ लोगों की मेन फील्ड प्रोडक्ट रैंकिंग होगी, कुछ लोगों की फेसबुक ऐड होगी, कुछ लोगों की गिव अवे से रिलेटेड फील्ड होगी। ठीक है, लेकिन आना सब कुछ चाहिए, आना सब कुछ चाहिए, फील्ड की प्रायोरिटाइज हो सकता है सब कुछ। तो अपने आप को ना उस स्टेजेस में डिवाइड जरूर करें ताकि आप लोगों को पता हो कि आपकी स्पेसिफिकेशंस क्या है और उस स्पेसिफिकेशन में अपनी महारत हासिल कर लें। ठीक है, आप अगर इंडिविजुअली, मैं अगर तो आप लोगों को आज ये भी कह रहा हूँ कि अगर आप इंडिविजुअली कोई एक फील्ड भी चूज कर लेना, let's suppose simple product hunting ही चूज कर ले, तो उससे भी आप बहुत अच्छी अर्निंग कर सकते हैं। लेकिन लेकिन अगर आप लोग ए टू जी सर्विसेज देते हैं तो उसकी तो बात ही कोई और है, उसकी तो बात ही कोई और है। तो ए टू जी सर्विसेज में क्या क्या चीज़ें हैं जो हमने जहन में रखनी है, आज जो मैंने चीज़ बताई है आपको उसको तो फर्स्ट प्रायोरिटी पे रखें, क्योंकि अभी तक मैं अगर आप लोगों को बताऊं ना कि अभी तक जो सबसे मैंने बैड़ी जो मुश्किल देखी है ना अपनी ये वीए की लाइफ में तकरीबन दो तीन साल में, वो यही देखी थी जो मैंने आज आप लोगों के सामने बताई है, ये एफ बी एम। और मुझे तो अभी भी जब मैं एफ बी एम का नाम सुनता हूँ ना, डर सा लगने लग जाता है कि पता नहीं यार एफ बी एम कर रहा है, नया अकाउंट ना हो, ये ना हो, वो ना हो, ब्रांड। अब हमारे पाकिस्तानियों की ना, कोई अफेंड ना हो प्लीज़ आप लोगों में से, हमारे पाकिस्तानियों की ना एक, एक कह लें कि एक बैकड्रॉप ये है कि हम लोग बिल्कुल भी ना चीज़ों को सीरियस नहीं लेते, नहीं लेते हैं। अब 99% पाकिस्तानी वो हैं जो Amazon पे सेलिंग कर रहे हैं बगैर रजिस्टर्ड अकाउंट के, वो कमा रहे हैं, मैं ये नहीं कहूँगा नहीं कमा रहे, हज़ार, दो हज़ार, पाँच हज़ार डॉलर कमा रहे हैं वो, लेकिन अब अब वो फिर कहते हैं कि हम ज़्यादा प्रॉफिट नहीं कमा रहे हैं, हमारी लॉन्च फेल हो रही है। अब 99 परसेंट पाकिस्तानी पीएल के अंदर फेल हो रहे हैं। 99 परसेंट पाकिस्तानी जो पाकिस्तान से बैठ के लॉन्च कर रहे हैं, वो 99 परसेंट फेल हो रहे हैं। स्टैट्स ये हैं। अभी तक के स्टैट्स ये हैं, चाहे आप ग्रुप्स में चले जाएं, सनी अली ये कह रहे हैं, साकिब अजहर ये कह रहे हैं, हर बंदा ये कह रहा है कि 99 परसेंट पाकिस्तानी जो पाकिस्तान में रह के उधर लॉन्च कर रहे हैं वो फेल होते हैं। वजह क्या है? क्योंकि हंड्रेड परसेंट पाकिस्तानी तो वो हैं जो उनका ब्रांड ही रजिस्टर्ड नहीं है। अब वो ब्रांड रजिस्ट्री को कुछ समझते ही नहीं है। आप लोगों को पता होना चाहिए ब्रांड रजिस्ट्री की वैल्यू का। ब्रांड रजिस्ट्री की वैल्यू यही है कि अगर आपके पास कोई रजिस्टर्ड ब्रांड वाला बंदा आ जाए ना, तो समझिए कि आपका दिवाली है उस दिन, आपकी ईद है उस दिन। मैं तो ये सोचता हूँ कि जब मेरे पास कोई रजिस्टर्ड ब्रांड वाला बंदा आता है ना, तो मेरी लाइफ ईजी है, ज़्यादा एफर्ट नहीं करनी पड़ रही इसके अकाउंट को चलाने के लिए। सिंपल कंपेन से या कुछ गिव अवे दे के इसका अकाउंट स्टार्टिंग पोजीशन में आ जाता है कम से कम। तो नॉन रजिस्टर्ड ब्रांड को क्यों Amazon टॉप रैंक में लेके आए? कभी भी नहीं लाता है। आप लोगों ने अभी तक कोई ऐसा ब्रांड देखा है जो रजिस्टर्ड नहीं है और वो टॉप पेज पे है? मुझे ढूंढ के दिखा दे। सऊदिया के अलावा, सऊदिया और यूएई के अलावा ये ऑस्ट्रेलिया में आ जाएं, आप लोग आ जाएं, सिडनी में आ जाएं, आप लोग कनाडा में आ जाएं, यूके में आ जाएं, और यूएसए में तो हो ही नहीं ना सकता। यूएसए में मैं आप लोगों को गारंटी देता हूं कि पहले टॉप तीन पेजेस तक मुझे कोई ऐसा ब्रांड ढूंढ के दिखा दे जिस भी नीश में, हर नीश में जो नॉन रजिस्टर्ड हो। यूएसए तो मैं कहता हूँ भरा पड़ा रजिस्टर्ड ब्रांड के साथ, तो क्यों ना वो लोग रैंक हो। अब अंग्रेज लोग भी तो पीएल करते हैं, वो लोग क्या करते हैं? कुछ भी नहीं करते। क्या वो कोई नया एल्गोरिथम अप्लाई करते हैं या उनके उनकी और Amazon की सीधे मुंह है, डायरेक्ट है? नहीं, वो Amazon का रिश्तेदार नहीं है, तो वो कुछ भी नहीं करते हैं। वो सिंपल क्या करते हैं, वो ब्रांड रजिस्टर करते हैं अपना, ठीक है। उनका रजिस्टर्ड ब्रांड होता है, वो रजिस्टर्ड ब्रांड के साथ जब भी कोई भी लॉन्च करता है ना, उसको रैंकिंग की असर नहीं पड़ता है। मैंने आप लोगों को कल कहा था कि मैं आप लोगों को एक रजिस्टर्ड ब्रांड दिखाऊंगा। अब ये वाला जो अकाउंट है ना मेरा, ये यूके का अकाउंट है और ये माशाल्लाह ब्रांड रजिस्टर्ड है, ये रजिस्टर्ड ब्रांड है। इसकी मैंने आप लोगों को प्रोडक्ट्स भी दिखाई हैं और आज भी माशाल्लाह इसकी जो प्रोडक्ट्स है ना इस ब्रांड की, पांच लिस्टिंग है इसकी, पांच पांच नहीं तकरीबन सात आठ हैं, चार तीन ये, चार पांच और छः, छः हैं लिस्टिंग इसकी, ठीक है। इसकी छयों की छः लिस्टिंग मेन कीवर्ड की जो लॉन्ड्री बैग है मेन कीवर्ड, उसके अंदर टॉप पेज पे मौजूद है। कोई एक भी गिव अवे नहीं किया, कोई एक भी, ठीक है। किसी को कहा नहीं आज तक है कि ये प्रोडक्ट ले लो हमसे, सिर्फ कंपेन चल रही है पीछे से, बैक एंड पे पीपीसी कंपेन चल रही है। रिव्यूज भी इस इस जो नीचे वाली प्रोडक्ट है, नीचे वाली, इसके ऊपर 225 के करीब रिव्यूज है, ऑटोमेटिकली आए हैं, किसी को नहीं कहा, ऑर्गेनिक रिव्यूज हैं, बायर दे के गए हैं, ठीक है। इसके ऊपर ये मैंने रिसेंटली दो मंथ पहले लॉन्च की थी ये वाली, इसके ऊपर तकरीबन कोई twenty seven to twenty eight reviews हैं, ऑटोमेटिकली आए हैं, खुद आए हैं, किसी को नहीं कहा। ये वाली लिस्टिंग स्लो थी थोड़ी, क्योंकि इसकी कैटेगरी थोड़ी सी ना वीक सेलेक्ट की गई थी, वो कहने पे, क्योंकि कैटेगरी वाइज हमने अपनी डोमिनेंसी क्रिएट करनी थी, लेकिन फिर भी अब इसकी सेल स्टार्ट हो गई हुई है। किस तरह, सिर्फ एक कंपेन के साथ। और इसके ऊपर भी तकरीबन तीन से चार रिव्यूज आ गए हुए हैं एक महीने के अंदर। और ये भी मैंने तकरीबन कोई एक वीक हुआ है इसको लॉन्च किए हुए, और ये आउट ऑफ स्टॉक भी चली गई है, आउट ऑफ स्टॉक भी चली गई है। सौ यूनिट इसके जो आए हुए हैं उन्होंने इनबाउंड करनी है। अब ये भी, इसको भी हम डिस्कस कर लेंगे, इनबाउंड यूनिट क्या होता है, अवेलेबल वगैरह क्या। तो ये पावर होती है रजिस्टर्ड ब्रांड की, पावर है रजिस्टर्ड ब्रांड की, ठीक है। तो इन चीज़ों को जहन में रखें जो मैंने आज आप लोगों को बताई है।